हेलो फ्रेंड्स दिथिस स्वाती कोशिक आपकी अपनी अनकेडमी एजुकेटर और दोस्तों हम कर रहे थे नेटवर्क थेओरी के गेट पे वेसे क्रेशन्स उसी के हम आज पार्ट टू में देखेंगे कुछ नए क्रेशन्स और दोस्तों अगर अभी भी आपने अनकेडमी सब्सक्राइब डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज डाउनलोड कीजिए वहाँ पर मेरे को फोलो कीजिए और आप हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जिससे आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहेंगे और प्लीज मेरे को इसको रेट लोग फ्रेंड्स जैसा कि अभी मैंने आपको इंट्रो वीडियो में बताया कि आधम कुछ गेट पीवेसर क्रेशन कवर करने वाले हैं नेटवर्ग थिएरम के और दोस्तों इससे पहले मैंने नेटवर्ग थिएरी का बेसिक आफ नेटवर्ग एनलाइसिस में जिसमें मैं गेट प्रेशन कवर कर आए हैं उस को भी आप देख सकते हैं उसमें मैंने गेट प्रेशन का डीटेल सॉलिशन आपका प्रवाइट कर आया है और दोस्तों यहां पर जो यह नेटवर्ग थिएरम है बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है नेटवर्ग थिएरम का तो हम इंगिल 53.13 वोल्ट देन थेवलिन थेवलिन इक्वेलेंट वोल्ट इस इन वोल्ट इस शॉन एस सीन बाइद लोड रिजिस्टेंस आरेल इस कि अगर हमें आरे पास जो वी एस है उसकी वैल्यू हंड्रीड एंगिल 53.13 वोल्ट है और इस तरह का सर्किट किवेन है हमें यह यहां पर कुछ इनडाक्टर है डिपेंडेंट शोर दिये हुआ है यहां पर भी इनडाक्टर एंगिल रिजिस्टेंस है तो इस जो लोड है हमारे पास आरेल इस इकोस टो ट्या ओम इसके एक्वेलेंट वोल्टेज होगा वो क्या होगा तो ऑप्शन गिविन हैं 100 एंगिल 60 degree इस तरह से दोस्तों हमें यहाँ पर इसका थैवनिन इक्वेलेंट वोल्टीज फाइंड आउट करना है across RL तो देखते हैं कि क्यों को कैसे सॉल्फ करते हैं यहाँ पर जब हमें थैवनिन इक्वेलेंट वोल्टीज फाइंड आउट करना होता है तो जिस भी ब्रांच के across जिस भी element के across वोल्टेज फाइंड आउट करना होता है उसको हम open circuit कर देते हैं तो यहाँ पर हमने RL को remove कर दिया है और यहाँ इसको open circuit कर दिया है क्योंकि इसके across हमें open circuit वोल्टेज फाइंड आउट करना है तो दोस्ता अगर हमने यहाँ पर इसको open circuit कर दिया है तो यह जो I2 होगी वो हमारी 0 होगी क्योंकि current जो होती है हमारी closed loop में flow होती है और यहाँ पर यह open circuit है इसलिए I2 0 होगी J6 और 5 ohm के across हमारा कोई voltage drop नहीं होगा इस condition में तो यहाँ पर ऐसे ही जब I2 0 होगी तो J40 I2 भी 0 होगा J40 I2 क्या है यह हमारा question में given है एक dependent source जो हमारा output current पर depend करता है और output current हमारी अगर हम यह condition apply कर रहे हैं तो वो output current हमारी 0 हो रही है तो इसलिए इसकी value 0 होगी इसको हम voltage source को short circuit कर देंगे और दोस्तों हमें यहाँ पर find करना है open circuit voltage उसके लिए वो होगा हमारा 10 VL1 क्योंकि इसके across तो voltage drop 0 होगा तो यहाँ 10 VL1 होगा यहाँ पर VL1 क्या है VL1 है voltage across J4 तो यहाँ पर input loop से हम VL1 find out करेंगे तो यहाँ voltage divider rule की help से हमने VL1 find out किया है वो कैसे कि जो हमारा source resistance है into that resistance जिसके across हमें voltage find out करना है divided by summation of these two 3 plus J4 यहाँ पर हमने Vs की value put की है 100 angle 53.13 degree divided by इस 3 plus J4 को magnitude और angle की form में change किया है into 4 angle 90 degree इसको हम भी हमने magnitude और angle की form में change की दोस्तों अगर हम यहाँ पर 3 plus J4 को एंगिल और magnitude की form में change करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा जो यह 3 plus J4 है उसका अगर हमें magnitude निकालना है तो वो होता है under root under root real part का square plus imaginary part का square तो यहाँ पर इसका जो magnitude मिला है हमें 5 मिला है और ऐसे ही angle find out करने के लिए होता है 10 inverse imaginary value divided by real value तो यहाँ पर imaginary value हमारी 4 है real value हमारी 3 है तो एंगिल होगा हमारा 10 inverse 4 divided by 3 यहाँ से यह virtual calculator की help से आप find out कर सकते हैं तो वो आएगा अपना 53.13 degree तो यहाँ पर 3 plus J4 को angle and magnitude की form में यहाँ पूट किया है तब यहाँ solve करने के बाद हमारे पास VL1 आया है 80 angle 90 degree क्योंकि यह तो angle यहाँ से cancel out हो गया है 5 to 20, 20 and 4, 80 angle 90 degree हमारा VL1 आया है अब देखते हैं VTH कैसे find out करते हैं VTH होगा हमारा 10 VL1 plus I2 into 3 plus J6 यह equation हमारे कहां से आयी है यह output loop से आयी है बट यहाँ पर हमारा I2 0 है तो इसलिए यहाँ पर I2 0 है तो यह value हमारी यह term पूरी 0 हो जाएगी तब हमें VTH मिलेगा 10 into VL1 VL1 हमें मिला है 80 angle 90 degree तो VTH हमारा आया है 800 angle 90 degree volt देखते हैं कि objective type question था तो हमारा कौन सा option match कर रहा है 800 angle 90 degree option C हमारा correct answer होगा तो दोस्तों इस तरह से हमने थैवे नहीं theorem की health से on voltage divider rule लगा कि यह question सिर्फ solve क्या है कोई typical question नहीं है थोड़ा सा time लगा है क्योंकि two marker question है तो दोस्तों बहुत easy question है इस तरह की question और practice कीजिए और अब देखते है next question क्या है next question है नोटन्स theorem states that a complex network connected to a load can be replaced with an equivalent impedance इसमें पूचा है अगर नोटन्स theorem हम apply करते हैं तब जो complex network है वो किसके द्वार रेप्लेस होता है वो जो हम load resistance होता है उसके across कैसे connect होता है उसके साथ हम अगर नोटन्स equivalent अगर हमने circuit find out कर लिया है तो जो load resistance होता है तो उसके साथ कैसे connect होता है तो यहाँ पर for option दिये होए है कि उस resistance के series में current source होगा या फिर parallel में voltage source होगा या उस resistance के series में voltage source होगा या फिर parallel में current source होगा तो देखते हैं कि नोटन्स थियोरम में हम कैसे हम network को represent करते हैं यहाँ नोटन्स थियोरम में कहा है कि नोटन्स थियोरम states that a complex network connected to a load can be replaced with equivalent impedance in parallel with the current source जो complex network है उसको अगर हम represent करना है तो वो load resistance के साथ कैसे connect होगा parallel में एक current source होगा practical current source current source होगा with parallel resistance आरेन होगा तो इस तरह से जो इसका answer होगा कि RL के across क्या हमारा नोटन्स equivalent मिलेगा वो हमें मिलेगा RL के साथ parallel में एक connect होगा current source तो देखते हैं parallel और current source किस option में दिया है तो option D हमारा match हो रहा है तो इस तरह से अप्शन D हमारा match होगा तो आगे इस तरह से हमने question solve किया है और next lecture में हम नए questions लेके आते हैं उसमें देखते हैं कि किस तरह से और gate questions किस तरह किस topic से पूछे जा रहे हैं नेटवर्क theorem में भी किस theorem को ज्यादा focus किया जाता है तो इस तरह से हम next lecture में मिलते हैं दोस्तों तब तक के लिए bye bye thank you